आज कुछ हल्का फुल्का खाने का मन हुआ तो सोचा क्यों ना Mushroom के साथ एक स्टार्टर बनाया जाए, वो भी हेल्दी वाला। Hello friends, welcome back to my channel vanita's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ garlic mushroom की रेसिपी। इसे आप टिफ़िन में भी रख सकते हैं, किटी पार्टीज़ या बर्थडे पार्टीज़ में भी सर्व कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे वीडियो पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो चलिए देर न करते हुए देखते हैं कि लहसुनी पेपर Mushroom या garlic mushroom कैसे बनाया जाता है। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 300 ग्राम Mushroom लिए हैं। Mushroom को धोकर चार टुकड़ों में काट लिया है। Mushroom को साइड में रखेंगे, गैस ऑन करेंगे, उसके ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे। इसमें एक टेबलस्पून बटर डालेंगे और साथ में एक टेबलस्पून तेल डालेंगे। बटर के साथ में तेल डालना ज़रूरी होता है। अगर बटर को हम गर्म करेंगे तो बटर जलने लगता है, इसीलिए यहाँ पर तेल डालना ज़रूरी है। आठ से दस लहसुन की कलियों को बारीक चॉप कर लिया है, इसे डाल देंगे। लहसुन को भुनेंगे जब तक कि ये ब्राउन कलर में ना हो जाए। लहसुन भुनने लगा है, इसे थोड़ा सा और भुनेंगे। लहसुन भुन गया है, अब हम इसमें Mushroom डालेंगे जो हमने काट के रखे थे। गैस का फ्लेम मीडियम रखना है और इसे लगातार चलाते हुए दो मिनट तक भुनेंगे। इसे भूनते वक्त गैस का फ्लेम लो भी नहीं करना है और इसे ढककर भी ना पकाएं। ऐसा करने से Mushroom पानी छोड़ देगा और Mushroom का साइज़ छोटा हो जाता है, सिकड़ जाते हैं ये। इसे पकाते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। एक छोटी चम्मच काली मिर्च को दरदरा कूट लिया है, इसे डाल देंगे। आप चाहे तो काली मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं, मगर फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे, तीन चौथाई चम्मच ऑरिगेनो डालेंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे और 10 से 12 मिनट तक इसे हाई फ्लेम पर पकाएंगे। इसी बीच अगर Mushroom में थोड़ा कच्चापन होगा तो Mushroom पक जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, garlic mushroom बनकर तैयार है। बस इसी स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो देखा फ्रेंड्स, कितनी जल्दी हमारा स्टार्टर बनकर तैयार हो गया है। ये जितनी जल्दी बनता है उतना ही खाने में लाजवाब लगता है। अब इसे हरे धनिया से गार्निश कर लेंगे। I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसी ही नई नई और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए आप मुझे फॉलो कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। तब तक खुश रहिए, हेल्दी रहिए।